नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज तीन बड़ी अपडेट हम आपके सामने लेकर के आए हैं। पहले तो बात करेंगे दोस्तों जो वायरल न्यूज़ हो रही है जिसमें कि बताया जा रहा है तेईस हज़ार पाँच सौ बीस कैंडिडेट को उनतीस जुलाई के लिए मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा, उसके बारे में बात करेंगे। दूसरा बात करेंगे दोस्तों आपके उनचास हज़ार पाँच सौ मेडिकल की डेट का कंफर्मेशन कब तक हो सकता है। तीसरा दोस्तों हम बात करेंगे आपके जेल वार्डर को लेकर के कि जेल वार्डर में क्या-क्या चल रहा है, ठीक है, कब तक उसकी परीक्षा की डेट आ सकती है। और चौथा दोस्तों हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे जो नई वैकेंसी आ रही है चौहत्तर सौ वैकेंसी के बारे में जो सरकार ने न्यूज़ निकाली है, आपने भी उसके बारे में सुना होगा, कल हमने वीडियो में उसके बारे में विस्तार से बात की थी। तो उससे संबंधित कुछ दोस्तों के सवाल आए हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे कि उसमें किस किस तरह के दोस्तों ने हमारे सवाल किए हैं, ठीक है। पहले हम बात करते हैं दोस्तों ये न्यूज़ जो आ रही है इसके बारे में, क्या ये क्या मसला है। तो दोस्तों ये जो न्यूज़ है ये आपको पता चल गया होगा, ये फेक न्यूज़ है। दो हज़ार अट्ठारह जो दो हज़ार उन्नीस वाले जो लड़के गए थे इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस, उसकी न्यूज़ है ये। उसको लेकर के किसी ने इसको एडिट किया और एडिट करके वीडियो भी बना दी, ठीक है। आपने भी देखा होगा बहुत सारे यूट्यूब वालों ने भी इस पर वीडियो बनाई, मैंने भी खुद से देखा था एक, अब मैं चैनल का यहाँ नाम नहीं लेना चाहूँगा, कई सारे चैनल वाले ऐसे हैं जिन्होंने इस पर, इस वाली न्यूज़ पे भी वीडियो बनाए हैं, ठीक है। तो कई दोस्तों के सवाल आए थे, कई लोगों ने मैसेज भी किया था व्हाट्सएप पे, बोले कि भाई ये ज़रा देख के बताओ ये क्या चक्कर है यार, ये कहाँ से क्या हो रहा है। तो हमने दोस्तों इसको देखने की कोशिश की और जब पता चला तो ये तो पूरा फर्जीवाड़ा निकला, इसमें तो मतलब कोई भी सच्चाई बिल्कुल नहीं है कहीं से कहीं तक। आप लोगों में से बहुत सारे भाइयों ने देखा होगा, अलग-अलग यूट्यूब चैनल से देखा होगा, अलग-अलग व्हाट्सएप ग्रुप में ये न्यूज़ वायरल हुई थी। ये दोस्तों बिल्कुल फेक है, इसकी में सच्चाई बिल्कुल नहीं है, ये आपको कंफर्म हो गया होगा, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं जेल वार्डर को लेके। कुछ दोस्तों के सवाल थे कि सर इसका एग्जाम कब तक हो सकता है, इसके बारे में कोई न्यूज़ है या नहीं। तो दोस्तों अब हम इसके बारे में देख बताते हैं। इसके बारे में सरकार ने लॉकडाउन से पहले यानी कि जनवरी और फरवरी के आसपास कहा था कि इसका जो एग्ज़ाम है वो हम जल्दी से जल्दी कराने की तैयारी में है, ठीक है। ऐसा कुछ चल ही रहा था इससे पहले कि दोस्तों लॉकडाउन हो गया मार्च में जाके, ठीक है। लॉकडाउन हो गया तो सारे एग्ज़ाम जो कि यूनिवर्सिटी तक के एग्ज़ाम रुके हुए हैं, अभी तो हम बात करें रोहिलखंड यूनिवर्सिटी का, अपना बरेली वाली का, उसके भी एग्ज़ाम रुके हुए हैं और बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटी हैं जिनके एग्ज़ाम अभी तक रुके हुए हैं। कोरोना वायरस के चलते एग्ज़ाम सरकार नहीं करा पा रही है, ठीक है। तो इसका एग्ज़ाम दोस्तों आप समझ के ये चलिएगा कि ना तो जुलाई में होने वाला, जुलाई में तो कोई सवाल ही नहीं है, अगस्त सितंबर यानी कि मान के चलिए ये दिसंबर और नवंबर में शायद कोई अपडेट इससे लेकर के आए। अभी तक दोस्तों जेल वार्डर को लेके हमारे पास तक तो कोई न्यूज़ है नहीं और हमने अपने स्तर से पता करने की कोशिश की तो उनके पास भी कोई इस तरह की न्यूज़ जेल वार्डर को लेकर के नहीं है। तो दोस्तों जेल वार्डर का टॉपिक आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है।
अब हम बात करते हैं दोस्तों जो मेडिक जो मेडिकल की आपकी डेट को लेके हुआ पोह चल रही है उसको लेकर के। तो पिछली वीडियो में भी हमने बताया था और बहुत सारी वीडियो में हम बताते चले आ रहे हैं कि आपकी डेट जुलाई या अगस्त में, यानी कि जुलाई के लास्ट में और अगस्त के शुरू में कोई ना कोई डेट आपको मिल सकती है। ऐसा हमने पिछली वीडियो में भी कहा था और आज भी कह रहे हैं दोस्तों। तो अभी देखिए पीओपी की डेट उन लोगों को अभी नहीं मिली है। इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस के जो पीएसी के कैंडिडेट्स हैं वो अभी ट्रेनिंग कर रहे हैं, आप लोगों को पता है। तो जब तक दोस्तों उनकी पासिंग आउट परेड नहीं हो जाएगी तब तक आप सोचिए कि आपके मेडिकल की तो डेट संभव नहीं है। जिस दिन उनकी पीओपी की डेट आएगी तो ये अनुमान लगाया जा रहा है कि आपकी भी मेडिकल की कोई ना कोई डेट उस दिन शायद घोषित कर दी जाए, ठीक है। तो अभी तक दोस्तों कोई ऐसी अपडेट नहीं है जो कि आपको बताया जाए कि नहीं जी आपकी अपडेट आ गई, आप देख लो वीडियो थंबनेल आपने देखे होंगे कि लो आ गई वीडियो की, मतलब मेडिकल की डेट आ गई। तो इस तरह की दोस्तों गलत न्यूज़ देना या फिर आपको मिसगाइड करना, ये ऐसा हम नहीं करते हैं। ना ही हम अपने चैनल पे इस तरह की कोई बात रखते हैं कि जिससे आपको मिसगाइड किया जाए, आपको गलत जानकारी दी जाए। हम अपने यहाँ वही बात करते हैं दोस्तों जो सही होती है और सच के ज़्यादा करीब होती है, उन्हीं टॉपिक को हम बात करते हैं और गलत न्यूज़ दोस्तों हम आपके सामने शेयर नहीं करते। तो जितनी जानकारी है दोस्तों उतनी ही बात हम आपसे यहाँ कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी तक दोस्तों कोई अपडेट नहीं है, हो सकता है एक आध वीक में या फिर आने वाले दो चार दिनों में कोई ना कोई नोटिस या कोई ना कोई नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों। अब जो बात करते हैं दोस्तों, हम जो चौहत्तर हज़ार वैकेंसी को लेकर के कुछ दोस्तों के सवाल थे, उसमें सवाल दोस्तों इस तरह के थे, जो मिनिस्ट्रियल वाली वैकेंसी निकल रही है तो मिनिस्ट्रियल वाली वैकेंसी में दोस्तों कुछ लोगों के सवाल ये थे कि सर मैंने ग्रेजुएशन तो कंप्लीट कर लिया है लेकिन मेरे पास ओ लेवल ना हो के पी जी डी सी है, या फिर मेरा जो ओ लेवल है सर निलिट से और डोइक से नहीं है लेकिन वो किसी दूसरे संस्थान से है, तो क्या मैं इसके लिए एलिजिबल होऊंगा। और दूसरा सवाल दोस्तों यह है कि सर मैंने ग्रेजुएशन तो कंप्लीट कर लिया है, तो मैंने बीए नहीं किया, मैंने बीसीए किया हुआ है, तो अब बीसीए जो मेरा लगेगा, क्योंकि मैंने तो कंप्यूटर पूरे तीनों साल पढ़ा है, है ना, तो तीनों साल पढ़ा है, तो क्या सर मेरा जो ग्रेजुएशन है वो ओ लेवल के समकक्ष भी माना जाएगा और डिग्री तो मेरे पास बीसीए की हो रही है, तो क्या इसके संबंध में मैं कुछ उसके लिए एलिजिबल हो पाऊँगा। तो इस तरह के बहुत सारे कमेंट्स हैं दोस्तों आप लोगों के। तो देखिए क्राइटेरिया UP Police ने डाला हुआ है कि उसमें किन किन जो कौन कौन से कोर्स हैं वो ओ लेवल के समकक्ष हो सकते हैं। उसके लिए आप एक काम कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे लिंक मिल जाएगा, व्हाट्सएप लिंक है, जिसमें हमने UP Police का लिंक बना रखा है ग्रुप, उसमें आप जुड़ जाइए। उसमें हमने सारी इमेज डालते हैं, सारी जो भी न्यूज़ आती है या फिर जो भी कोई कटिंग होती है, कुछ भी अपडेट होता है, वो हम अपने ग्रुप में ज़रूर डालते हैं। आप वहाँ से उसको अच्छे से पढ़ सकते हैं, क्या क्या क्राइटेरिया है, कौन कौन से समकक्ष हैं और कौन कौन सी योग्यताएं उसके समकक्ष रखी गई, ये सब पूरी लिस्ट हमने अपने ग्रुप में डाल रखी है। आप चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक लें और वहाँ से उसको दोस्तों जुड़ सकते हैं वहाँ से, ठीक है।
तो अब जो बात कर लेते हैं दोस्तों, वो थोड़ी सी हम बात बता देते हैं, अपनी तरफ से बता देते हैं थोड़ा सा। उसमें दोस्तों ये है कि आपके पास ग्रेजुएशन तो होना ही चाहिए, किसी भी स्ट्रीम का ग्रेजुएशन आपका हो, उसके साथ आपको ओ लेवल का डिप्लोमा हो, ओ लेवल का डिप्लोमा डोइक या निलिट से हो। यदि आपके पास ओ लेवल का डिप्लोमा डोइक या निलिट का नहीं है तो उसके अलावा आपके पास जो पॉलीटेक्निक से पीजीडीसीए कराया जाता है दोस्तों, आपको ध्यान होगा यूपी गवर्नमेंट पीजीडीसीए कराती है, दो साल का होता है वो पॉलीटेक्निक से यूपी सरकार में। और कई संस्थानों, कई यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो एक एक साल का भी पीजीडीसीए देती हैं। तो यदि आपके पास वो है तो आपका इसके समकक्ष मान लिया जाएगा, ठीक है। अब कुछ लोगों का सवाल जो बीसीए वाला था कि बीसीए में उनके पास कोई डिप्लोमा नहीं है, सिर्फ बीसीए है, कंप्यूटर के बेस पे वो ये चाहते हैं कि इसमें फॉर्म भरते हैं, तो दोस्तों ऐसा संभव नहीं होगा। कोर्स के अलावे भी आपके पास एक साल का स्पेशल डिप्लोमा इसमें मांगा गया है। आगे क्या अपडेट आती है वो तो सर जब नोटिफिकेशन आएगा तो ही सरकार क्लियर करेगी। अभी तक दोस्तों इस तरह की कोई अपडेट हमारे पास नहीं और ना ही इस तरह का उसमें कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। एक तो ये हो गया। दूसरा दोस्तों इसमें जो है कि शॉर्ट हैंड वाली वैकेंसी को लेकर के कुछ दोस्तों के सवाल थे कि शॉर्ट हैंड वाली वैकेंसी में स्टेनो का क्या रोल रहता है। तो दोस्तों ओ लेवल भी आपका चाहिए, टाइपिंग भी, जो कि हमने कल बताया था, आपने हमारा कल का वीडियो नहीं देखा है तो उसे जा कर के देख लीजिए, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें हमने बड़े अच्छे तरह से समझाया है कि आपकी कौन-कौन से सर्टिफिकेट आपको इसमें लगाने होंगे, ठीक है। तो हमने पूरा बताया था कि आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए और टाइपिंग स्पीड आपकी 25 और 30, यानी 25 हिंदी की और 30 इंग्लिश की स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। ये दोनों चीज़ हमने यहाँ क्लियर कर दी थी। आज भी अब भी बता रहे हैं दोस्तों हम आपको कि यही चीज़ आपको चाहिए। उसमें स्टेनो आपको अलग से देना होगा, ठीक है। स्टेनो आप अलग से सीखते हैं तो स्टेनो का टेस्ट आपका अलग होगा, वो टाइपिंग से और उससे अलग होता है, ठीक है। इतनी जानकारी दोस्तों आपको होगी, ठीक है। एसआई वाले की बात है तो दोस्तों एसआई वाले में सिंपल ग्रेजुएशन आपको चाहिए, इसमें ना ही ओ लेवल की कोई बाध्यता है और ना ही किसी टाइपिंग वगैरह की कोई बाध्यता आपके लिए, ठीक है। तो आप सिंपल ग्रेजुएट हैं तो आप एसआई के लिए तो एलिजिबल हैं ही हैं। इसके साथ आपको अगर मिनिस्टर वाली वैकेंसी देखनी है तो उसके लिए आपको ओ लेवल सर्टिफिकेट का होना दोस्तों बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तीसरा दोस्तों इसमें यह है, एज को लेकर के कुछ दोस्तों ने पूछा था कि इसमें एज का क्या बाउंडेशन है। तो 21 साल से लेकर के दोस्तों 28 साल तक का कोई भी कैंडिडेट इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है जनरल कैटेगरी में। यदि आप रिजर्वेशन कैटेगरी, आपको रिजर्व कैटेगरी में है जैसे ओबीसी, एससी या फिर एसटी, तो उस कैटेगरी में है, या फिर आप महिला कैटेगरी में हैं तो उस कंडीशन में आप पाँच साल का रिजर्वेशन यूपी गवर्नमेंट की तरफ से ले सकते हैं। यूपी गवर्नमेंट वालों को जो यूपी सरकार में रहते हैं, उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं, उन लोगों को पाँच साल का प्रावधान है, ओबीसी, एससी और एसटी, ठीक है। तो आप 28 वो और 5 यानी 33 साल तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। ये एसआई के लिए भी है और मिनिस्ट्रियल वाले के लिए, दोनों के लिए सेम योग्यताएं हैं दोस्तों, सेम आपको रिजर्वेशन दिया जाएगा। इसमें पाँच साल की छूट आपको दोनों वैकेंसियों में मिलेगी। दोनों ही नोटिफिकेशन दोस्तों सेपरेट आए, अलग अलग आएंगे, ठीक है। उसमें तीन वैकेंसी रहेंगी जिसमें कि हमने बताया था एसआई रहेगी गोपनीय विभाग, एएसआई रहेगा लिपिक और एएसआई रहेगा स्टेनो वाला, ठीक है। तो इसका एक जो नोटिफिकेशन आएगा वो बिल्कुल अलग आएगा और एसआई वाला जो नोटिफिकेशन आएगा वो बिल्कुल अलग आएगा। ये आप लोगों को हमने कल क्लियर कर दिया था।
तो दोनों के लिए अलग अलग फॉर्म फिल किए जाएंगे। यदि आप इन वैकेंसी को दोनों को देखना चाहते हैं और आप ग्रेजुएशन की डिग्री अपने पास रखते हैं तो दोस्तों बेहतर अपॉर्चुनिटी आपके लिए, आप दोनों वैकेंसी के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं या फिर आप किसी एक के लिए भी कर सकते हैं, ठीक है। सरकार ने कहा है कि दोस्तों इसका नोटिफिकेशन अगले हफ्ते तक आ जाएगा, तो अगले हफ्ते को ना मान करके हम ये समझ सकते हैं कि 20 जुलाई के बाद इसका नोटिफिकेशन हमको दोस्तों देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको अपने क्वेश्चनों के जवाब मिल गए होंगे और ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आप चाहते हैं कि इस जानकारी को आप अपने दोस्तों में भी शेयर करें या फिर आप अपने किसी मिलने वाले को इस जानकारी को देना चाहते हैं तो आप वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं उनके साथ। और चैनल पे दोस्तों यदि आप नए हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।